Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Rajasthan R S M S S B की तरफ से जो वैकेंसी निकल कर आई है, और ये वैकेंसी निकल कर आई है इंस्ट्रक्टर की। तो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की जो वैकेंसी निकल कर आई है, लगभग दस हज़ार प्लस पदों पर ये भर्ती आज निकल आई है, जिसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन था कि सर इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर लेकर आइए, इसका प्रीवियस ईयर का पेपर कैसा आता है, किस टाइप के इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एग्जामिनेशन में किस तरीके का पेपर आता है। तो मैं इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर आप सभी के लिए साथियों लेकर आया हूं। तो अगर आप भी लोग दस हज़ार प्लस पदों पर ही इस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं और RSMSSB यानी कि Rajasthan subordinate service selection board की तरफ से जो वैकेंसी निकलती है इंस्ट्रक्टर की, जूनियर जिसमें बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर हैं और सीनियर इंस्ट्रक्टर के पदों पर भर्ती निकली हुई है। तो अगर आप लोग भी इसकी तैयारी कर रहे हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि राजस्थान की कोई भी भर्ती हो, जैसे पटवारी की भर्ती हो या फिर आपकी राजस्थान में पुलिस कांस्टेबल की भर्ती हो, दरोगा की भर्ती हो, एसआई की भर्ती हो, या फिर अदर पोस्ट के लिए वैकेंसी निकलती है जैसे लेखपाल वगैरह और वीडियो के लिए वैकेंसी निकलती है या किसी रीट के एग्जाम की वैकेंसी निकलती है। तो अगर आप लोग राजस्थान के हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये आपने बहुत बड़ी गलती की है। चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं क्वेश्चन पेपर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये बुकलेट नंबर सीरीज़ ए है, तीन सौ नंबर का ये पेपर था और तीन घंटे का इसमें समय दिया गया था। तो सबसे पहले आप लोग निर्देश पढ़िएगा, निर्देश ये है और पूरा पेपर दिखाने वाला हूँ जिसमें आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और इसमें वन बाई थर्ड की नेगेटिव मार्किंग थी और सभी प्रश्न आपको करने थे, समान अंक के थे। ये आप में चार विकल्प मल्टीपल चॉइस टाइप का क्वेश्चन पेपर था और मोबाइल फ़ोन, ब्लूटूथ, इसका इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपको कुछ नहीं ले जाना एग्जाम में, ये सभी नोटिस आपको दिए गए थे, इसमें निर्देश दिए गए थे। फिर आपको रफ वर्क के लिए यहाँ पर पेज दिया गया था। फिर यहाँ से आपकी स्टार्टिंग होती है क्वेश्चंस की। क्लियर है फ्रेंड्स? तो जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं सबसे पहले तो वो लोग आ जाएं और चैनल को सब्सक्राइब सबसे पहले कर लें। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ, थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ ताकि आपको क्वेश्चंस अच्छे से नजर आए। देखिए ये है आपका क्वेश्चन पेपर, क्लियर है। और इसमें जी के, जी एस, मैथ, ये सभी के सभी पूछे गए थे। मैं आपको सॉल्यूशन नहीं दूंगा, लेकिन हाँ आपको ये ज़रूर है, आपको पेपर दिखा दूंगा, पूरा पेपर आप लोग देख लीजिएगा। क्लियर है। और पेपर कैसा आता है ये इसमें देखने को आपको चीज़ें मिलेंगी, किस टाइप का पेपर आता है, पेपर का लेवल कैसा रहता है, क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जाते हैं, राजस्थान की जीके कितनी पूछी गई है और आगे के एग्जाम्स के लिए आपको कैसी तैयारी करनी होगी, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो मैं आपको पूरा पेपर दिखा रहा हूँ, आप लोग पेपर को देखिए सबसे पहले।
यहाँ पर ये आपका जी जी एस से जनरल साइंस से क्वेश्चन पूछा गया है। प्रत्येक सवाल आपका हिंदी में भी लिखा हुआ है, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। तो आप हिंदी वाले हिंदी में पढ़ेंगे, इंग्लिश वाले इंग्लिश में पढ़ेंगे और वीडियो को पॉज कर दीजिएगा। ये सबसे बड़ी बात इसमें रखी गई है हमने। आप वीडियो को पॉज कीजिएगा, वही क्वेश्चन जो आपको देखना है चार पांच बार आप उसको पढ़ सकते हैं। वीडियो को रिपीट करके भी आप यहाँ पर देख सकते हैं ताकि क्वेश्चंस आपको दिखने लग जाएँ। तो हमीर ने सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। गुर्जर संप्रदाय, नवल संप्रदाय, चरण संप्रदाय, अलखिया संप्रदाय से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। मारवाड़ में दामड़ी का अर्थ क्या होता है? महाराणा कुंभ से रिलेटेड प्रश्न आपसे पूछा गया है। रामानाथा छज्जू सैपू चित्रकला किस शैली से संबंधित के संबंधित हैं? चिड़ावा का गांधी किसे कहा जाता है? तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे गए हैं यहाँ पर। मारवाड़ पब्लिक सोसाइटी ऑर्डिनेंस कब जारी किया गया था? तो ये भी क्वेश्चन है। राष्ट्रपति की शक्तियों से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है आपसे। और हाईकोर्ट से रिलेटेड प्रश्न जो कि एग्जामिनेशन में टकराते ही हैं वो भी आया है। इसके बाद तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे, पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड प्रश्न तीन चार क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले हैं। ग्राम पंचायत से भी प्रश्न यहाँ पर देखने को मिला है। भारत में सबसे ऊंचा विधि अधिकारी कौन होता है, ये प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। राज्यपाल से संबंधित प्रश्न, राज्यपाल कौन बन सकता है, उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए, इस टाइप का क्वेश्चन। मौलिक अधिकार से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। राजस्थान में पहली विधानसभा का समय क्या था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। तो राजस्थान से रिलेटेड तो पूछेगा ही पूछेगा। लेंस की क्षमता से रिलेटेड यहाँ पर फिजिक्स के दो तीन सवाल हैं, यानी कि जनरल साइंस भी आपकी यहाँ पर स्थित है। तो बायोलॉजी के भी क्वेश्चन है। आरबीसी का जीवन काल आपसे पूछा गया है। आम सर्दी का कारण बनता है, क्या क्या हो जाते हैं आम सर्दी के कारण, ये भी आपसे प्रश्न है। रोग प्रतिकारक होते हैं, एंटी एंटीडोट्स के बारे में आप, एंटीबॉडीज़ के बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया है। फिर इसके बाद आपके केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है। अठारह कैरेट सोने में कितना होता है, तो ये प्रश्न पूछा गया है। जनरेटर से रिलेटेड प्रश्न आपसे पूछा गया है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। पारिस्थितिकी तंत्र से रिलेटेड, और फिर आपका प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक यानी कि पर्यावरण से रिलेटेड भी प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। इसके बाद आपकी फिजिक्स के भी क्वेश्चन इसमें दे रखे हैं। कुछ क्वेश्चंस आपके फिजिक्स के हैं जो कि आपके यहाँ पर देखने को मिले हैं। तो पेपर कंप्लीट होने वाला है अब आपका, और सौ क्वेश्चन है इसमें जो कि आपसे पूछे गए हैं। यहाँ पर आपको मैथ और जो रीजनिंग है दोनों के दोनों सब्जेक्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। मैथ बहुत आसान आया था पेपर में और रीजनिंग के क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आसान थे। कोई एक आधी क्वेश्चन होगा जो आपको डिफिकल्ट लगे, बाकी सभी के सभी क्वेश्चन इसमें आसान रहे थे। तो जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं राजस्थान इंस्ट्रक्टर के पदों पर जो वैकेंसी निकली है, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के पदों पर, senior instructor, basic computer instructor के पदों पर जो वैकेंसी निकली है, उसके लिए यह पेपर आपके लिए लाभदायक होगा। तो मैथ के क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, सरल पेपर है, ज़्यादा मुझे तो टफ पेपर नहीं लगा है। क्वेश्चन तो एक दो क्वेश्चन मैथ के हो सकते हैं जो आपके परेशान करे, बाकी तो सब कुछ आसान है। फार्मूले बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पर डायरेक्टली पूछ लिए गए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, सीधा सीधा पेपर आपका यहाँ पर रहा है।
तो उम्मीद है आपको पेपर अच्छा लगा होगा, जितने भी स्टूडेंट हैं उनको पेपर सभी को अच्छा लगा होगा। कोई भी स्टूडेंट ऐसा हो जिसको पेपर में अगर दिक्कत है तो बताइएगा, और आप लोगों ने अगर सॉल्व किया है तो कमेंट बॉक्स में इसके आंसर ज़रूर लिखिएगा। ये सबसे बड़ी मेन चीज़ है, आप लोग आंसर ज़रूर लिखिएगा। ठीक, तो ये रहे आपके हंड्रेड और पूरा का पूरा पेपर आपके सामने है और ये इकतीस पेज का है। तो ये आपके मैथमेटिक्स बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं मैथमेटिक्स के, और ये सबसे बड़े फ़ायदे वाली बात भी है कि मैथमेटिक्स के क्वेश्चन आपके लिए आसान सवाल है और क्वेश्चन में पूछे गए हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद है आपको पूरा पेपर समझ में आया होगा। सिंपल इंटरेस्ट का, कंपाउंड इंटरेस्ट का, मेंसुरेशन का, कोई भी चैप्टर नहीं बचा है जो आपका नहीं पूछा गया हो। तो सारे के सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर आपका पेपर बात करें तो यहाँ पर मैथ के क्वेश्चन आप देखेंगे, पाई चार्ट से रिलेटेड भी आपके प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। तो पूरा पेपर आपका आपके सामने है। कंप्यूटर के सवाल भी यहाँ पर पूछे गए हैं। बताइए ए एल यू की फुल फॉर्म पूछी गई है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, फॉन्ट स्टाइल, फॉन्ट स्टाइल के बारे में क्वेश्चन पूछा गया, कॉम्पैक्ट डिस्क के बारे में, यू आर एल की फुल फॉर्म पूछी गई है, और ये सभी क्वेश्चंस आपसे यहाँ पर पूछे गए। तो कंप्यूटर का भी एक अच्छा खासा इसमें देखिए, कंप्यूटर की वैकेंसी निकल रही है तो सीधी सीधी बात है, सीनियर कंप्यूटर हो या बेसिक कंप्यूटर हो तो कंप्यूटर के क्वेश्चंस तो बनेंगे ही बनेंगे। तो कुल मिलाकर आपका पेपर है ये, और जिसमें कंप्यूटर के भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लगभग तीस चालीस क्वेश्चन है, आप लोग काउंट कर लीजिएगा। और ये पूरा का पूरा पेपर देखिए, एक बिट बराबर होता है, how many bits, a pixel का मतलब क्या होता है, डिजिटल सिग्नेचर का मतलब क्या होता है, ब्लूटूथ का मतलब क्या होता है, नेटवर्क में कंजक्शन घटित होता है, वाईफाई का फुल फॉर्म क्या होता है, गुण और मैथमेटिक्स के भी यहाँ पर सवाल आपको देखने को, माफ़ कीजिएगा, हिंदी के सवाल आपको देखने को मिल जाएंगे। समास से रिलेटेड, संधि से रिलेटेड, पर्यायवाची, विलोम शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक अर्थ और शब्द युग्म, ये सभी प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो ये था आपका कंप्लीट कुल मिलाकर इकतीस पेज का पेपर जो कि आपके सामने है, और इसमें पूरी की पूरी हिंदी भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो ये आपका पेपर समाप्त होता है और 180 क्वेश्चन का ये पूरा पेपर है। अब आप लोग बताइएगा कि पेपर आपको कैसा लगा। सबसे बड़ी बात है कि आपको पेपर कैसा लगा, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है। ठीक, तो इसमें हिंदी भी पूछी, रीजनिंग भी पूछी, मैथ भी पूछा। आपका यहाँ पर जीके राजस्थान की भी पूछी और जीएस भी आप में जनरल साइंस के भी क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले थे, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के। और बात करें तो यहाँ पर राजस्थान की स्पेशली जीके और जीके के कुछ क्वेश्चंस और भी थे। पॉलिटी के क्वेश्चन भी यहाँ पर आपको देखने को मिले हैं, पंचायती राज व्यवस्था, राष्ट्रपति, राज्यपाल, इनसे रिलेटेड प्रश्न भी पूछे यहाँ पर गए हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं थोड़ा सा आपको एक बार पुराना मतलब पूरा पेपर दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, जो भी स्टूडेंट देखना चाहें वो एक बार और देख सकते हैं। फास्टली मैं आपको पेपर आपके सामने रख देता हूँ। कुल मिलाकर ये पेपर 180 नंबर का था, पूरा पेपर मैं रिपीट कर देता हूँ।
बैक देखिए कंप्यूटर के क्वेश्चंस ये रहे आपके, तो आप लोग कंप्यूटर के क्वेश्चन वाले कंप्यूटर को देख लेंगे। इसके बाद अगर बात करें दोस्तों, ये आपका कंप्यूटर के क्वेश्चन चल रहे हैं सभी के सभी, फास्टली हम देखते जाएंगे और कंप्यूटर के क्वेश्चंस को यहाँ पर देख लेंगे। तो कुल मिलाकर अगर बात करें तो कम बीस, तीस क्वेश्चन, माफ़ कीजिएगा, तीस क्वेश्चन यहाँ पर कंप्यूटर के हैं। इसके बाद आपका मैथमेटिक्स का, मैथमेटिक्स के भी अच्छे खासे क्वेश्चन यहाँ पर देखने को आप सभी को यहाँ पर मिले हैं। तो ये मैथमेटिक्स में हर चैप्टर से परसेंटेज हो, रेशियो हो, एज, एज हो, एल्जेब्रा हो, मेंसुरेशन हो और सारे के सारे रेशियो प्रोपोर्शन हो, कंपाउंड इंटरेस्ट हो, सिंपल इंटरेस्ट हो, सभी चैप्टर से यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तो कुल मिलाकर अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पर कंप्यूटर मैथमेटिक्स के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो कुल मिलाकर अगर प्रश्नों की बात करें तो जो क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं वो क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे, आपका स्टार्टिंग हुआ था एक सौ एक सौ बीस पर। तो कुल मिलाकर जो आपके क्वेश्चन हैं जो मैथ मैथमेटिक्स के हैं लगभग लगभग पचपन साठ के करीब आपके यहाँ पर भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके बाद आपका मैथ के और भी क्वेश्चन है, फिर जो आपका रीजनिंग के क्वेश्चन पूछे गए थे, फिर एनवायरनमेंट के क्वेश्चन और जनरल साइंस के क्वेश्चन जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों से क्वेश्चन पूछे गए थे। ये सबसे बड़ी बात थी। तो काफ़ी वास्ट है, वाइड है इसका जो सिलेबस है, और एक बार अगर आप बेहतर तरीके से तैयारी इसकी कर लेते हैं तो आप, मुझे नहीं लगता कि आप इसको आराम से इसको क्रैक कर जाओगे। क्लियर है? आपको पेपर कैसा लगा ये बात आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सभी सब के सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में आंसर लिखेंगे इन सभी क्वेश्चंस के जिनको आते हैं। किसी भी क्वेश्चन का अगर आपको आंसर पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और ये रहा आपका first question and that's now find. Clear है? ये पूरा आपका पेपर रहा। और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.